तो जैपुर से बड़ी जानकारी आपको देदे आपको बता दे कि हिट एंड रन एक्ट स्ट्राइक से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट सामने आ रही है कमर्शियल वाहन संगठनों में मतभेत कुछ कमर्शियल वाहन संगठन जारी रखेंगे और ये काज़ वरा है कि कु परशियल वाहन संगठनों में अब मतभेत देखने को मल रहा है जादा जानकारी के लिए समधाता आसिफ हमारे साथ लाइप जुड़े हुए है उन्हीं कारू कर लेते हैं आसिफ देखे आभी कुछ दुनों से जो तस्वीरे निकल करके सामने आये थी उसमें ये देखने क करके सामने आ रही है कि कुछ संगठन कह रहे हैं कि हम स्ट्राइक करेंगे और कुछ ने तो अभी यहाँ पर बात मान लिए क्या आपडेट अफिलाल और आपके बैग्राउंड में कुछ लोग नजर आ रहे हैं बातशीत करिए शूति मैं इस समय कलेक्टेट सरकिल पे हूँ और रात को ये तय किया गया था कि जो राजस्तान के 18 कमर्शिल वहां संगठन है वो स्ट्राइक पर जाएंगे लेकिन कल शाम को रात को जो है सरकार के साथ दिली के अंदर को ट्रांस्पोर्टर्स की बैठक हुई थी उसके बाद में कुछ संगठन कुट कर गये थे क्योंकि इस कानून को लगबग अभी होल्ट पे डाल दिया गया है ट्रांस्पोर्टर्स की समस्याओं को सुना लेकिन राजधानी जैपूर के अंदर अभी भी कुछ संगठन जो है वो इस बात पर आड़े हुएं यहां कलेक्टर सरकिल पे मौजूद है हम बात करते हैं उनसे हमारे साथ जो है वो टैक्सी असोसियेशन जो तूरिस टैक्सी असोसियेशन है उसके अध्यक्ष है करने के लिए संग्ठनों में फाड करने के लिए जबकि हमने आंदोलन की चेतावनी दी थी की तेहीं तारिक को जेपूर बंद रहेगा अठारा भी संग्ठन है सभी साथ में रहेंगे लेकिन रात को ग्यारा बजे केंदर सरकार के दौरा एक साल चली गई है और चाल के हमारे पास लिखित में कोई भी अभी तक ऐसा नहीं आया है यह सिरफ लोगों को और जो भी जितने संग्ठन हरताल पर है रोड पे उत्रेवें उनको फाड करने के लिए उन्हें में अंडर्शेंडिंग पैदा कर दी अभी आपकी मुलाकात किससे होने जा रही है अभी हमा हरताल है निरंतर जारी रहेगी रात को कुछ संग्ठन जो आपके साथ 18 संग्ठन थे कुछ कुछ कर गए आप अभी यहां पर बने हुए है आप देख रहे हैं ट्रैफिक वैसा का वैसा चल रहा है आपके साथ कितने संग्ठन हैं इस समय हमारे साथ में करीब 14 संग्ठन का प्रियास कर रहा लेकिन ऐसा कुछ में नहीं है सुबह वापस वीडियो जारी कर दिये गे हैं अभी मीनि बस वालों भी हमारे साथ है कुभी मेजिक ओटो वाले भी है ट्रक वाले भी है सब साथ में क्यूरिस कार वाले हम खुद खड़े है सारे के सारे संग्ठन वापस आज एक दिन के लिए पूरी तरह से इसको बंद किया गया है अगर फिर भी सरकारे नहीं मानिये तो आज जो दिली में जंतर मंतर पर अंदोलन परदेशन हो रहा है उसके बाद में निर्ने लिया जाएगा कि अगर केंदर सरकार आज यह जो कानून बना है इसको वापस ले ल बावजुद इसके इंका यह कहना है कि इस कानून पर बातचीत ना हो इस कानून को बिल्कुल आसिफ को बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर नजर आ रहे हैं और कौन-कौन से संगठन अभी इसमें शामिल है आसिफ और यह भी कहा जो रहा है कि लगतार बातचीत का दौर अब चला लेकिन बात बनते हुए नजर नहीं आई को शूतिन से पूछ लेते हैं आधिले यह बताइए कौन-कौनसे संगठन आपके साथ हैं उनका नाम बताइए कितने आप कह रहें 14 संगठन आपके साथ हैं हमारे साथ में मैजिक ओड़ू ऑगे जएबपूर सहर के इनिबस वाले खड़े ऐसे करके 14 संग्टन ओला उबर वाली हो सामने गाड़ियां खड़ी है सब के सब जिन जैसे लोगों को वापस जानकरी मिल रही है सारे वापस ट्यूट करके हमारे साथ में आरे यह शूती दरसल रात को जो कुछ घटना करम हुआ उसके चलते कुछ गए लेकिन इनका यह कहना है कि भले ही 18 संग्ठनों ने रात को फैसला किया था लेकिन 14 संग्ठन इनके साथ है हालनकि शूती जैसा कि मैंने शहर का जायजा लिया उसके मुताबिक अगर मैं आपको बताओ तो बहुत ज्यादा जो है वो बंद का असर यहां पर नजर निया लेकिन बावजुद इसके इनका यह कहना है कि ड्राइवर्स इनके साथ में मिनी बस वाले इनके साथ हैं एरपोर्ट पे जो ड्राइवर्स काम करते हैं वो इनके साथ में जो प्रेटकों के लिए गाडिया चलती है टेक्सी असोसियेशन है वो इनके साथ में है और रात को जो वारता हुई थी उसके बाद में जो है कुछ संगठन इस हर्टाल से बाहर चले गए थे आज इनका ये कहना जो 14 संगठन यहां पर मौजूद है कि ये बंद रखेंगे और आज रात को ये फैसला करते हैं कि कल जो है आगे की रणनीती क्या होगी शूती बिलकुल देखिए आसिफ जगह जगह से जो तस्वीरें निकल करके सामने आई उसमें देखने को मिला था कि वरोध लोग करते हुए नजर आया था यातायाद भी प्रभावित हुई थी तो आज भी अगर ये लोग बन का आवान करेंगे तो आज भी यातायाद पर कहीं नही प्रभाव पड़ेगा और क्या कोई रूट भी डायवर्ट किया गया है ऐसे कोई अपडेट आपके पास शूती ऐसी कोई खबर फिलाल राजदानी से सामने नहीं आ रही है कि किसी रूट को डायवर्ट किया गया बलकि मैं आपको बताऊं कि राजस्तान रोडवेज के ट्रैफिक बदस्तूर जा रही है वैसा का वैसा ट्रैफिक जाम जैसे आम तो आम दिनों में सडकों पर देखा जाता है वो जाम अभी भी लग रहा है लेकिन कुछ संगठन जो हैं उनकी आप कह सकती है कि कुछ हजार गाडिया जो है इसके अंदर शामिल है क्योंकि आगी आयुक से मुलाकात करेंगे एसपी के साथ मुलाकात करेंगे इने किस तरीकी का आश्वासन मिलता है यह जो संगठन है इनका यह कहना है बिलको लासिफ अब देखत ना होगा कि मुलाकात के बाद ते कुछ निशकर्श निकलता या नहीं शुक्रिया तमाब जानकारी साजा करने के लिए तो चलेरू करते हैं और बड़ी जानकारी के ओर ट्रक ड्राइवरों ने फिर से जाम लगाया है अजमेर में ट्रक ड्राइवरों का चक्का जाम देखने को मला अजमेर कोटा राजमार्ग पर जाम किया गया है जाम की चलते राजमार्ग पर वहानों की क पतारे लगी हुई है पुलिस प्रशासन संजाईश कर रहा है और सरकार ट्रक यूनियन के बीच बागचीत के बाद भी जाम लगा हुआ है ट्रक चालकों ने कानून को नरस्त करने की मांग की है तो उस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है ट्रक ड्राइवरों का चक्का जाम देखने को मल रहा है और जाम के चलते राजमार्ग पर देखे अब जो यातयात पुरी तरीके से प्रभावित हो चुका है पुलिस प्रशासन संजाईश करने की कोशिश कर रहा है लेकिन अभी भी बागचीत यहाँ पर बनती हुई नहीं दिख रही है तो ट्र